Photo Par Text Kaise Likhe. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किसी भी Photo Par Text Kaise Likhe सकते हैं, तो आइए जानते हैं। तो सबसे पहले इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन चाहिए, जिसके लिए आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर सर्च कर लेना है पिक्सल लैब। तो इस तरह से आ जाएगा पिक्सल लैब। ये सर्च करने के बाद और आपको ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पर हमने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, तो इसे ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप जिस भी Photo Par Text लिखना चाहते हैं वो आपकी गैलरी में होनी चाहिए। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जाना है गैलरी में और आप जिस भी Photo पर लिखना चाहते हैं उस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर हम इस Photo पर लिखना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको एक शेयर का ऑप्शन मिलेगा, तो शेयर वाले ऑप्शन पर टच करिए और यहाँ पर पिक्सल लैब को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो इस तरह से पिक्सल लैब पर टच कर दीजिए और यहाँ पर एक बार बैक करना है आपको, उसके बाद ओके कर दीजिए और यहाँ पर आपकी वो फ़ोटो इस तरह से आने लगेगी। उसके बाद आपको राइट का ऑप्शन मिलेगा, ये वाला, इस राइट वाले ऑप्शन पर टच कर दीजिए और यहाँ पर आपकी ये फ़ोटो आ जाएगी। उसके बाद इस पर टेक्स्ट लिखने के लिए आपको ऊपर एक प्लस का आइकन मिलेगा लेफ़्ट साइड में, तो इस प्लस वाले ऑप्शन पर टच करिए और यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है टेक्स्ट का, तो टेक्स्ट पर टच करना है आपको और यहाँ पर इस तरह से आप इसे मूव कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको इस पर लिखने के लिए नीचे एक ए वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, इस ए ऑप्शन पर आपको टच करना है और यहाँ पर एडिट है जिस पर एक पेंसिल का निशान बना हुआ है, इस पर टच करिए और यहाँ पर आप इसे कट कर दीजिए और अब यहाँ पर जो लिखना चाहते हैं आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिख लिया है। उसके बाद ऊपर ओके का ऑप्शन है, ओके कर देते हैं और यहाँ पर आपको ये लेफ़्ट साइड में जो पॉइंट दे रखा है, इससे आप इसके साइज को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर ए वाले ऑप्शन पर आपको जाना है, आप आगे करेंगे तो आपको एक ए बी का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि फ़ॉन्ट का, तो इस पर टच करिए और यहाँ पर कई सारे फ़ॉन्ट हैं, आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम चेंज कर लेते हैं, उसके बाद ओके कर दीजिए और यहाँ पर अब आप स्ट्रोक लगा सकते हैं इस पर, यानी कि बॉर्डर लगा सकते हैं इस तरह से।
तो आपको थोड़ा आगे करना है और यहाँ पर स्ट्रोक का ऑप्शन आ जाएगा ये वाला, इस पर टच करिए और यहाँ पर इसे इनेबल कर दीजिए और आपको नीचे आना है और यहाँ से आप स्ट्रोक इस तरह से बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं। उसके बाद आपको राइट कर देना है और यहाँ पर आप टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पर कलर वाला ऑप्शन मिल जाएगा, कलर पर टच करिए और यहाँ पर जो कलर आप सेलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं। यहाँ पर ग्रेडियंट कलर भी हैं तो आप इनमें से कोई कलर सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से। उसके बाद यहाँ पर अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए और सेव करने के लिए ऊपर आपको ये वाला ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको टच करना है और यहाँ पर सेव एज इमेज आएगा, इस पर टच कर दीजिए और यहाँ पर डायमेंशंस में अल्ट्रा सेलेक्ट कर लीजिए और सेव टू गैलरी का ऑप्शन है, इस पर आपको टच कर देना है। उसके बाद ये फ़ोटो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक्सल लैब के नाम के फोल्डर में ये फ़ोटो आ चुका है। तो इस तरह से आप Photo Par Text लिख सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।